Trick2Learn classes में आपका स्वागत है। आज हम अपना Current affairs देखेंगे और आज का हमारा Current affairs 21 से 25 april 2023 का है। चलिए हम अपना Current affairs स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 21 अप्रैल को। यार इस बार इसकी थीम क्या रही है? विकसित भारत नागरिकों को सशक्त बनाना और अंतिम मील तक पहुंचाना। ठीक, और इस, ये इस दिवस का पहली बार आयोजन कब किया गया था? इसका पहली बार आयोजन 2006 में किया गया था। और सिविल सेवा के जनक किसे माना जाता, किसे कहा जाता है? तो यह लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। इसमें आपको जीएस और जीएस साथ साथ आपको देखने को मिलेगा। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वीरता पुरस्कार पाने वाली पहली महिला एयरफोर्स अधिकारी कौन बनी है? तो यह बनी है विंग कमांडर दीपिका मिश्रा। इस अवार्ड की घोषणा पिछले साल स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति जी द्वारा किया गया था। चलिए हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चार टीमों की इंटर चार टीमों की इंटर कॉन्टिनेंटल फुटबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो यह भुवनेश्वर में किया जाएगा और इसका आयोजन 9 से 18 जून तक होगा। यह टूर्नामेंट का तीसरा संस्करण होगा और इसमें जो चार टीमें हैं वो भारत के अलावा लेबनान, मंगोलिया और वानुअतु टूर्नामेंट में भाग लेने वाली टीमें हैं। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यूरोप ने बृहस्पति के चंद्रमाओं का अध्ययन करने के लिए सफलतापूर्वक किस मिशन का शुरुआत किया है? तो यह शुरुआत किया है जूस मिशन का, जिसका, जिसे पूरे तरीके से बोला जाता है जुपिटर आइसी मून्स एक्सप्लोरर। ठीक है, इस मिशन यो-, की यो-, योजना जो है वो गैनीमेड, कैलिस्टो और यूरोपा बृहस्पति के गैलीलियन मोनो में से तीन का अध्ययन करने की है। मतलब इसमें बृहस्पति के जो उपग्रह है उसके बारे में अध्ययन करना है इस मिशन का उद्देश्य, और वहाँ पे जो रहने की या जिस जैसी भी स्थिति है उसको समझने और जानने के लिए यह मिशन की शुरुआत की गई है, की जा रही है। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दुनिया के सबसे बड़े और शक्तिशाली रॉकेट स्टारशिप की लॉन्चिंग फेल हो गई है, इसे किसने लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है स्पेस एक्स ने। स्पेस एक्स जो है वो अमेरिका के टेक्सास से दुनिया के सबसे बड़े और शक्तिशाली रॉकेट स्टारशिप को लॉन्च किया। स्टारशिप रॉकेट सिस्टम के 120 मीटर ऊंचे रॉकेट की यह पहली फुट टेस्टिंग थी, जिसमें लॉन्च के बाद ही वो क्या हुआ, विस्फोट हुआ। अब वैज्ञानिक पता करने की कोशिश कर रही है कि आखिर ये लॉन्चिंग फेल क्यों हुई। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
जर्मनी का सर्वोच्च अवार्ड ऑर्डर ऑफ मेरिट से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किया गया है एंजेला मार्केल जी को। और यह एंजेला मार्केल जी 2005 से 2021 तक कुल चार बार जर्मनी की चांसलर रही हैं, मतलब उन्होंने जर्मनी का नेतृत्व किया है और वह चांसलर का पद लेने वाली पहली महिला रही हैं। ऑर्डर ऑफ मेरिट जो अवार्ड होता है इसमें कोई वित्तीय इनाम नहीं होता है, इसको एक पुरस्कार के तरह, मेडल के तरह दिया जाता है केवल। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। किस राज्य ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के सर्वोत्तम कार्यान्वयन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? तो यह जीता है हमारे कर्नाटक राज्य ने। जिस अब कर्नाटक के बारे में जाने तो कर्नाटक का गठन हुआ है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। यहाँ के राज्यपाल थावर चंद गहलोत है और यहाँ के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई हैं। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में साथी पोर्टल और मोबाइल ऐप किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो यह किसी मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। अब ये कृषि मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया तो केंद्रीय कृषि मंत्री कौन होंगे? तो यह है नरेंद्र सिंह तोमर जी। साथी पोर्टल का जो पूरा नाम है वो seed traceability authentication and holistic inventory है। इसका जो थीम रहा है वह उत्तम बीज समृद्ध किसान, ये साथी पोर्टल ऐप का थीम रहा है। और इसका जो मेन उद्देश्य है वो बीजों के बारे में अच्छे से पता करना, उसकी क्वालिटी को देख क्वालिटी को देखना, वो कितना अच्छा है किस फसल के लिए, किसके लिए नहीं है, इन सब चीज़ों की जानकारी इस पोर्टल के माध्यम से की जा सकेगी। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाला देश कौन सा है? तो आपको पहले तो पता होगा कि ये चीन है, लेकिन अब आप चीन मत जानिए, अब जो दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश हो गया है वह हो गया है हमारा भारत देश। अब ये डाटा जारी किसके अनुसार हुआ है? तो यह डाटा संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी किया गया है। और इस इसके अनुसार जो डाटा है वो क्या है, चलिए ये जानते हैं। तो भारत की आबादी एक सौ बयालीस दशमलव आठ छः करोड़ पहुंच गई है, जबकि चीन की आबादी कितनी है, एक सौ बयालीस दशमलव पाँच सात करोड़। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की आबादी एक साल में एक दशमलव पाँच छः फीसदी बढ़ी है। रिपोर्ट के अनुसार भारत की आबादी अब चीन की आबादी के से कुल उनतीस लाख अधिक है। उनतीस लाख अधिक होने की वजह से जो भारत है वो क्या हो गया, अब सबसे अधिक आबादी वाला देश हो गया है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय सेना ने सैन्य कर्मियों को चीनी भाषा का प्रशिक्षण देने के लिए किस यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है? तो यह तेजपुर यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है। ये क्वेश्चन इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि हमारे जो भारतीय सेना के सैन्यकर्मी हैं वो अब क्या कर रहे हैं, दूसरी भाषा का प्रशिक्षण ले रहे हैं, और वो कौन सी भाषा का प्रशिक्षण ले रहे हैं ये भी पूछा जा सकता है। तो वह चीनी भाषा का प्रशिक्षण ले रहे हैं। किस यूनिवर्सिटी से ले रहे हैं? तो तेजपुर यूनिवर्सिटी से ले रहे हैं। अब ये यूनिवर्सिटी किस राज्य में है? तो यह यूनिवर्सिटी असम राज्य में है।
चलिए देखते हैं कि यह प्रशिक्षण जो है वो चार महीने का होगा और जो तेजपुर यूनिवर्सिटी थी उसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो यह प्रतिवर्ष 24 अप्रैल को मनाया जाता है। और जो इस बार इसका थीम रहा है वह sustainable panchayat, building healthy water sufficient clean and green village. ठीक है, अब इस दिवस की शुरुआत कब से हो, जा, हो, हुई थी, मतलब पहली बार इसे कब मनाया गया था? तो इसे पहली बार 2010 ईस्वी में मनाया गया था, सन 2010 ईस्वी में। और इस दिन के, इस दिन मतलब 24 अप्रैल को ही उन्नीस सौ बानवे में संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत इसकी शुरुआत की गई थी। और इसी संविधान संशोधन के तहत संविधान में पंचायतों शीर्षक के साथ भाग नौ को शामिल किया गया था। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ बढ़ें। प्रतिष्ठित सिडनी क्रिकेट ग्राउंड ने किस खिलाड़ी के नाम पर एक गेट का अनावरण किया है? तो यह सचिन तेंदुलकर जी के नाम पे किया गया। सचिन तेंदुलकर जी के पचासवें जन्मदिन में उनके सम्मान में ऑस्ट्रेलिया के प्रतिष्ठित सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में उनके नाम पर एक गेट का अनावरण किया गया है। आपको बताते चले कि इस क्रिकेट ग्राउंड से सचिन तेंदुलकर जी को एक विशेष लगाव था। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। किस राज्य ने one panchayat one playground project की शुरुआत की है? तो यह केरल राज्य ने की है। और इसका उद्देश्य क्या है इस प्रोजेक्ट का? इस प्रोजेक्ट का इस उद्देश्य पंचायत स्तर पर खेल संस्कृति को पुनर्जीवित करना है। और यह जो शुरुआत किया गया प्रोजेक्ट का वह केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन जी के द्वारा किया गया। चलिए हम अगर अब अपने केरल के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। यहाँ की राजभाषा मलयालम है। यहाँ ये जो गठन किया गया वो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को किया गया इसका गठन। और यहाँ के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हैं। मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन है। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तीरंदाजी विश्व कप में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो इसमें भारत ने कुल चार पदक जीते हैं, जिसमें दो स्वर्ण पदक उसने जीता है, एक रजत जीता है और एक कांस्य जीता है। और यह जो है वो तेईस अप्रैल को तुर्की के अंताल्या में आयोजित किया गया था। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। स्टार स्पोर्ट ने बिलीव एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया? तो यह नियुक्त किया है ऋषभ पंत जी को। और स्टार स्पोर्ट्स क्या है वो आईपीएल 2023 के आधिकारिक टेलीविज़न का प्रसारक चैनल बना है इस बार। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। विश्व पुस्तक दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो यह हर साल तेईस अप्रैल को मनाया जाता है। पहला विश्व पुस्तक दिवस उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में तेईस अप्रैल को ही मनाया गया था। और इस बार जो थीम रहा है वह स्वदेशी भाषाएं इस बार पुस्तक दिवस का थीम रहा है। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ हमारे इंस्टा पे, फेसबुक और टेलीग्राम पेज से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर देखें। Thank you.